राजकुमार भाटी जी, शुरुआत आपसे ही करते हुए, चूंकि बीजेपी की ओर से कहा जा रहा है कि समाजवादी सरकार तो अपराधियों की पोषक रही है और हमारे राज में देखिए चुन चुन कर अपराधियों को उनके अंजाम तक पहुंचाया जा रहा है। पीठ थपथपाएंगे आज। दूसरे, आज दूसरा एनकाउंटर हुआ जिसमें जो बिल्कुल करीब से शूटर शूट करता हुआ दिखाई दे रहा था, उसको उसके अंजाम तक पहुंचाने का काम पुलिस वालों की ओर से किया गया है। सही किया
नहीं, अंजाम तक तो नहीं पहुंचाया गया। लोकतांत्रिक देश में, कानून के राज में, संविधान के राज में इसे अंजाम नहीं कह सकते। एक हत्या के बदले दूसरी हत्या की गई है, इस पर कोई ताली पीटना चाहे तो वो ताली पीटने के लिए स्वतंत्र है। लेकिन अगर हम चित्रा जी भारत के देश की आजादी का इतिहास पढ़ें, हम आजादी किन मूल्यों के लिए चाहते थे, किस लिए लड़ रहे थे हम? हमें खाली ये था नहीं गोरों की, वो उनका रंग गोरा होता अंग्रेजों का, उन्हें भगा दो और काले रंग वाले बैठ जाएं। चाहे भगत सिंह वाली सशस्त्र क्रांति की धारा रही हो, चाहे महात्मा गांधी वाली अहिंसक आंदोलन की रही हो,
अपराधियों को क्या भगत सिंह और गांधी समझ में आएंगे? आपको लग रहा है कि अपराधियों को समझ में आएंगे भगत सिंह और गांधी?
बिल्कुल समझ में नहीं आएंगे, लेकिन सरकार को और पत्रकारों को तो समझ में आने चाहिए।
हम्म।
सरकार और पत्रता पत्रकार तो कायदे की बात करें, अपराधी तो अपराध करेंगे।
हम्म। हम्म।
अपराधी तो वो होता है जो कानून को मानता ही नहीं है, और अपराधियों के लिए हमारे कानून में सख्त सजा है, पूरा पूरा हमारी आईपीसी है। मैं कहना यह चाहता हूं, जो बात आपने बीच में काट दी, कि हम इसलिए लड़ रहे थे कि देश कानून से चलेगा, संविधान से। उस समय दो तरह का शासन था, एक अंग्रेजों का शासन था, एक देसी राजाओं का शासन था। ऐसा नहीं है कि हम चाह रहे थे कि देसी राजा बने रहें, अंग्रेज चले जाएं। हम चाहते थे महात्मा गांधी को आप पढ़ें, भगत सिंह को पढ़ें, दोनों ने लिखा है, दोनों ने बोला उस समय कि केवल अंग्रेजों को भगाना हमारा उद्देश्य नहीं है, हम चाहते हैं जनता के हित की, जनहित की सरकार हो, कानून का राज हो, संविधान का राज हो, कोर्ट हो, न्यायालय हो।
वो कह तो रहे हैं कानून का राज है, तभी तो अपराधियों को उनके अंजाम तक पहुंचाया जा रहा है।
और जिस जो ये मुठभेड़ होती है, देखिए एक मुठभेड़ तो वो होती है कि अपराधी को पकड़ने पुलिस जाती है, अपराधी गोली चलाता है या नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, आत्मरक्षा में पुलिस को पूरा अधिकार है गोली चलाने का और चलानी चाहिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसी मुठभेड़ एक या दो प्रतिशत होती है, ये सब जानते हैं, सारी पुलिस जानती है, पत्रकार भी जानते हैं, आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूं कि पकड़ पकड़ के हाथ बांध के पुलिस गोली मारती है, इसे कानून का राज नहीं कह सकते।
हम्म।
जब संविधान फेल हो जाता है, क्या हमने ये मान लिया है, क्या योगी सरकार ने ये मान लिया है कि हमारे संवैधानिक रास्ते बंद हो चुके हैं, कानून के रास्ते बंद हो चुके हैं, अब हमारे पास अपराधियों की तरह ही अपराध करने के अलावा कोई रास्ता नहीं है?
ठीक है, इस पर जी। हम्म। हम्म।
सवाल यह महत्वपूर्ण है, क्या हम कानून का राज स्थापित कर पाएंगे? क्या हम संविधान का राज स्थापित कर पाएंगे?
इससे तो भय बन रहा है ना अपराधियों में। अगर एनकाउंटर हो रहा है जिस भी वजह से हो, लेकिन भय तो व्याप्त है ना।
भय
इसी वजह से जेल में बंद जो अपराधी हैं वो कह रहे हैं हमें तो भैया यूपी में शिफ्ट मत करो वरना न जाने क्या हो जाए हमारे साथ।
जब हम
तो ये डर तो अच्छा है ना धर्मवीर।
मैं इतनी बात से आपकी से बिल्कुल सहमत हो सकता हूं, निसंकोच, बिना ही हवाले के, कि अपराधियों में भय रहना चाहिए।
हाँ हाँ। हम्म।
लेकिन जब हम पुलिस को इतनी खुली छूट देते हैं, पुलिस उसका दुरुपयोग भी करती है। आपने भी सुना होगा, जो सुपारी ले लेकर भी हत्या करने लगती है पुलिस।
हम्म।
पुलिस आज आज हालत ये है uttar pradesh की, चित्रा जी मैं आपको बताऊं, अपराधी को पकड़ के लाती है, थाने में आते ही कहती है अगर गोली खानी है तो बताओ, नहीं तो पांच लाख रुपए मंगाओ।
हाँ। हम्म।
बिना गोली के अगर जेल भिजवाना तो दस लाख रुपए दो, पांच लाख रुपए दो।
चलिए बीजेपी के प्रवक्ता इसका जवाब देंगे, लेकिन धर्मवीर चौधरी जी पीठ थपथपाएंगे आप। कम से कम अपराधियों को अंजाम तक पहुंचाने का काम तो यूपी की पुलिस की ओर से किया जा रहा है।
नहीं नहीं चित्रा जी, देखिए अभी राजकुमार भाटी जी का मैं प्रवचन सुन रहा था।
हाँ।
ये वो पार्टी है और ये वो प्रवक्ता है जो टीवी की डिबेट में बगुला भक्ति करते हैं। चार हजार दंगे इनकी सरकार में हुए थे और जवाहर कांड मथुरा में डीएसपी मारा गया था।
हम्म।
तो ये ये आज कानून की दुहाई दे रहे हैं क्योंकि इनके क्योंकि इनके गुर्गे क्योंकि इनके गुर, गुर्गे मारे जा रहे हैं, जिनको इन्होंने पाला
बीजेपी ज्वाइन कर ली क्या? बीजेपी कब ज्वाइन कर लिया आपने?
हम्म।
पोसा, आज वो पुलिस इनकाउंटर में मारे जा रहे हैं, तो इनके पेट में दर्द हो रहा है। लेकिन मैं इसमें योगी जी की पीठ भी नहीं थपथपाऊंगा, क्योंकि साढ़े तीन साल से योगी आदित्यनाथ की सरकार उत्तर इधर इधर छह साल से uttar pradesh में और गुजरात में चल रही है। तो ये जो साढ़े तीन साल से atique ahmed एक भी पेशी पर uttar pradesh की किसी भी न्यायालय में नहीं आया है, तो ये कौन सी मिलीभगत है योगी आदित्यनाथ जी की?
हाँ। हम्म। हम्म।
मतलब ये कानून से उसको सजा नहीं कराना चाहते हैं, वही पुजवा रहे हैं साबरमती जेल में।
हम्म। और atique ahmed की पत्नी को टिकट देकर आप लोग नेता बनाना चाहते हैं, है ना?
हम तो आपको भी टिकट दे देंगे, हम तो आपको भी टिकट दे देंगे, आप आइए, हम तो आपको भी टिकट दे देंगे, आइए, स्वागत है आपका।
atique ahmed तो नहीं, नहीं हमको तो चाहिए नहीं सर, हम तो पत्रकार हैं, हम तो पत्रकार हैं, बस पत्रकारिता ही करेंगे। नहीं नहीं नहीं, ये ठीक है, आप अब शाइस्ता पर रहिए ना, शाइस्ता पर रहिए जो आपकी नेता है।
आप नहीं नहीं, शाइस्ता परवीन, शाइस्ता परवीन, शाइस्ता परवीन किसी गुनहगार में शामिल है?
atique ahmed की पत्नी है कि नहीं है? उनको नेता बनाने पर आप लोग तुले हुए हैं, जबकि उनके ऊपर गंभीर आरोप लगे हैं।
कोई कोई सजा याफ्ता है वो?
उनके खिलाफ मामला है, उनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ है, उनके खिलाफ मामला दर्ज हुआ है। भागी भागी फिर रही है, पुलिस ढूंढ रही है शाइस्ता को।
उनके परिवार के लोग ये कह रहे हैं चित्रा जी कि ये योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव की मिली भगत है, उनके घर के बच्चे बच्चे को ये दीवारों में चुनवा रहे हैं।
हम्म।
ये तो तालिबान शासन शासन जैसा हो गया है कि आप जो है किसी पर भी मुकदमे डाल दीजिए, किसी पर भी जो है आरोप लगा दीजिए और पकड़ पकड़ के पुलिस मार रही है एनकाउंटर में।
हम्म। अभी तो आप पीठ थपथपा रहे थे, फिर आप कह रहे हैं तालिबान शासन हो गया। अभी तो आप कह रहे थे ना कि अच्छा है अपराधियों को अंजाम तक पहुंचाया जा रहा है। हाँ।
कानून का राज uttar pradesh से समाप्त हो गया है।
हाँ।
और ये वो वो सरकारें हैं uttar pradesh की, गुजरात की, जिनके हाथ खून से सने हुए हैं।
हाँ।
और ये
atique ahmed की पत्नी शाइस्ता के ऊपर अब उसके भाई और बाकी तमाम लोगों को आरोपी बनाया गया है। शाइस्ता BSP की आपकी नेता है, उसके ऊपर आरोप हैं और आप नहीं, और आप ये कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी और बीजेपी की मिलीभगत है।
हाँ तो क्या हो गया, आरोप सिद्ध हो गए, आरोप सिद्ध, आ, आरोप आरोप सिद्ध हो गए क्या? अभी अभी आरोप लगे हैं।
आरोप से नहीं, अभी आरोपी तो है ना, अभी आरोपी तो है ना।
आदरणीय बहन कुमारी मायावती जी ने चित्रा जी प्रेस को यह ट्वीट किया था कि अगर वो किसी भी उसमें सम्मिलित पाई गई, जांच में दोषी पाई गई, तो निश्चित पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं आपके माध्यम से बीजेपी वालों से पूछना चाहता हूं कि एक सौ पचास के करीब इनके जो विधायक हैं वो दागी हैं।
हम्म।
बाईस मंत्री मंत्रिमंडल में योगी जी के जो है संगीन अपराधों में लिप्त हैं, इन पर कार्रवाई कब होगी?
ठीक है, हाँ। हम्म।
ये जो 45 परसेंट सांसद टैनी टैनी के लड़के ने कुचल दिए और आज ब्रजभूषण शरण सिंह के ऊपर इंटरनेशनल पहलवानों ने आरोप लगाया, उस आरोप का क्या होगा?
मुझे लगता है आप कंफ्यूज हैं। एक तरफ तो शुरू में आप पीठ थपथपा रहे थे, अब आके आप पलटी मारते हुए कह रहे हैं कि उनके पास अपराधियों की ज्यादा लंबी फहरिस्त है।
उस आरोप का क्या होगा? नहीं नहीं, पलटी नहीं मार रहा हूं मैं, मैं आईना दिखा रहा हूं। इनको राम रहीम के कैडर की जरूरत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि ये राम रहीम जैसा के शरणागत हो जाते हैं, ये आशाराम के शरणागत होते हैं।
मनीष शुक्ला जी, मनीष शुक्ला जी जवाब दीजिए।